नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी की मीटिंग में शामिल हुए सीएम हेमंत। देश में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले और टीकाकरण अभियान को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में राज्य के राज्यपाल, उपराज्यपाल और मुख्यमंत्रियों संग चर्चा हुई। इस बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी शामिल हुए। बता दें, पीएम सीएम की अध्यक्षता में आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में उन्होंने देश भर में टीका उत्सव मनाने पर जोर दिया। वहीं नाइट कर्फ्यू की जगह कोरोना कर्फ्यू लगाने की बात कही। इस बैठक में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को छोड़ अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल और उपराज्यपाल शामिल हुए। स्वास्थ्य मंत्री का निजी अस्पतालों को निर्देश, कोरोना मरीज के लिए 10 से 25 प्रतिशत बेड करें सुरक्षित। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने गुरुवार को निजी अस्पताल संचालकों के साथ बैठक कर उन्हें 25 फीसद बेड कोरोना मरीजों के इलाज के लिए सुरक्षित करने के निर्देश दिए हैं। बता दें, गुरुवार को नामकुम स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ के सभागार में उन्होंने निजी अस्पताल संचालकों से कहा कि निजी अस्पतालों को सरकार द्वारा निर्धारित रेट पर ही इलाज करना होगा। साथ ही इलाज की दरों का अपने नोटिस बोर्ड और वेबसाइट पर अनिवार्य रूप से उल्लेख भी करना होगा। रांची में सरहुल पर नहीं निकलेगा जुलूस। सरहुल पर्व के दौरान सरना समितियों द्वारा जुलूस व शोभा यात्रा नहीं निकाला जाएगा। गुरुवार को रांची के उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में हुई बैठक में विभिन्न सरना समितियों ने इस पर अपनी सहमति दी है। समाहरणालय स्थित उपायुक्त सभागार में आयोजित बैठक में सिटी एसपी सौरभ, अनुमंडल पदाधिकारी रांची सदर समीरा एवं विभिन्न सरना समितियों के अध्यक्ष एवं सदस्य उपस्थित थे। रांची में आठ दिनों में साठ प्रतिशत तक बढ़ी मास्क और सैनिटाइजर का डिमांड। होली के बाद से कोरोना संक्रमण के बढ़ते आंकड़े एक बार फिर से लोगों को डराने लगे हैं। इस बीच सरकार के द्वारा कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर को काबू में करने के लिए सरकार के द्वारा टीकाकरण और मास स्तर पर टेस्टिंग का काम किया जा रहा है। साथ ही विभिन्न स्तरों पर लॉकडाउन को दी गई छूट भी वापस ले गई है। इस बीच आम लोग एक बार फिर से सतर्क को ले गए। बता दें, इससे बाजार में मास्क और सैनिटाइजर की मांग आठ दिनों में साठ प्रतिशत की तेजी आई है। कृषि विभाग के ब्रांड एम्बेसडर होंगे महेंद्र सिंह धोनी। झारखंड सरकार के बजट के बाद कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की ओर से गुरुवार को पहली विभागीय समीक्षा की गई। समीक्षा के बाद कृषि मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर विभाग की ओर से खर्च की गई राशि और आने वाले लक्ष्य के बारे में बताया। मंत्री ने कहा कि 200 करोड़ का पीएल बैलेंस जून तक खत्म करने का निर्देश दिया गया है। सभी स्कीम को मई तक निकालने का निर्देश विभाग की ओर से दी गई है।
चुनावी सभाओं में काला बिला लगा हल्ला बोलेंगे निजी स्कूल संचालक। कोरोना जनित बंदी से हलकान निजी स्कूलों के संचालक व शिक्षक शिक्षकेतर कर्मियों ने अपनी अनदेखी के खिलाफ चुनावी सभाओं में काला बीड़ा लगाकर हल्ला बोलने का फैसला किया है। यह जानकारी झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के महासचिव राम रंजन कुमार सिंह ने गुरुवार को दी है। उन्होंने बताया कि आज एसोसिएशन की वर्चुअल बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें एसोसिएशन के सभी प्रमुख लोगों ने भागीदारी की। होमगार्ड जवानों का जेल भरो आंदोलन 12 अप्रैल को। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के महासचिव राजीव कुमार तिवारी ने गुरुवार को कहा कि सरकार की ओर से एसोसिएशन की मांगों को लेकर अब तक किसी भी प्रकार का पत्र जारी नहीं किया गया है। इसको लेकर 12 अप्रैल को होमगार्ड के जवान जेल भरो आंदोलन चलाएंगे। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि सरकार ने होमगार्ड जवानों को छलने का काम किया है। मांग से संबंधित याचिका मुख्य सचिव के यहाँ से मुख्यमंत्री के पास भेजी गई है। 10 अप्रैल तक अगर एसोसिएशन की मांग पर लिखित आदेश नहीं मिल जाता है तो 12 अप्रैल से होमगार्ड जेल भरो आंदोलन की शुरुआत करेंगे। आज से मधुपुर में डेरा जमाएंगे सीएम हेमंत सोरेन। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार से मधुपुर में चुनावी अभियान की शुरुआत करेंगे। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य के मुताबिक मधुपुर के पांचों प्रखंडों में उनकी सभाओं का आयोजन किया गया है। वे पार्टी कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों के साथ बैठक कर चुनावी रणनीति को भी अंतिम रूप देंगे। झारखंड पहुंची कोवैक्सीन की दो लाख डोज। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम के लिए कोवैक्सीन की दो लाख डोज गुरुवार को पहुंच गई है। वहीं कोवैक्सीन के दो लाख डोज आने से राज्य में कोरोना वैक्सीन की समस्या से काफ़ी हद तक राहत मिली है। बता दें, शुक्रवार 9 अप्रैल को कोविशील्ड का 10 लाख डोज भी झारखंड पहुंच जाएगा। इस तरह से राज्य में सेकेंड डोज के लिए कोविशील्ड और कोवैक्सीन की पर्याप्त डोज उपलब्ध हो गई है। झारखंड में अठारह सौ बयासी नए संक्रमित मिले हैं, जो रांची से आठ सौ अंठावन, बोकारो सत्तर, चतरा बाईस, देवघर बहत्तर, धनबाद इक्यानवे, दुमका सड़सठ, पूर्वी सिंहभूम दो सौ चार, गढ़वा सत्रह, गिरिडीह नौ, गोड्डा चौवालीस, गुमला तैंतालीस, हजारीबाग चौरानवे, जामताड़ा सत्ताईस, खूंटी पैंतीस, कोडरमा पचास, लातेहार पाँच, लोहरदगा बारह, पाकुड़ ग्यारह, पलामू आठ, रामगढ़ छत्तीस, साहेबगंज चालीस, सरायकेला बारह, सिमडेगा तेरह, पश्चिमी सिंहभूम से बयालीस मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में सात मरीज की मौत हुई है, जो रांची से छः, साहिबगंज से एक मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या ग्यारह सौ अंठावन है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या बानवे सौ उनचास है। भारत में एक लाख इकतीस हज़ार आठ सौ अठहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख सड़सठ हज़ार छः सौ चौरानवे है। वहीं भारत में नए मौत की संख्या आठ सौ दो है। बता दें, भारत में कुल एक्टिव केस नौ लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ तैंतीस है। धन्यवाद। शेष पंद्रह खबर आज ही आठ बजे तक मिल जाएंगे। Thank you.